प्रुशमिनी आप तक अगर आवाज पहुच रही है तो तस्रीरों आप देख सकते हैं और तस्रीरों देख कर आप खुद अंदाजा लगा सकते हैं कि कैमरा भी आप टेल्ट हो रहा है बार बार पुलिस हला की मौको पर मौजो दे पुरे तरीके से भीर को कंट्रोल करने की कोशिश की जा रही है कुछ लोग वीडियो भी वहाँ पर बना रहे है जैसा कि तस्वीर में दिखा बहुत सारे लोगों के हाथ में फोद थे फोद से वीडियो लोग बना रहे है भीर लगातार भढ़ती जा रहे हैं ये देखे तस्वीरे एक्स्क्लूजिव तस्वीर इस वक्त भीर बढ़ गई है अलकि भीर को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पर पोलिस मौके पर मौजूद है रिश्व मणी अगर आपको आवाज मिल रही है तो ज़रा दिखाईए का तस्वीर और साथी जानकारी दीजेगा कि कैसे मैनेज किया जा रहे है भीर को तो देखा आपने मीडिया से दरसल ये नाराजगी जताई जा रही है जैसा कि हमारे सायोगी ने भी जानकारी दी कि मीडिया इसे कवर ना करे ये कहना है इस भीर का भीर में जो लोजो थे इनकी नाराजगी मीडिया करने के साथ कि मीडिया कवर ना करें और मीडिया ना पहुँचे यहाँ पर कवर करने के लिया लगी आप देख सकते हैं कि कई और्गिनाजेशन्स वहाँ पर मौजूद है और मीजिया की कवरिज को लेकर नराज़गी जताई के उन सभी लोगों ने जो जनाज़े में शामिल होने के लिए परिशे देगे और इसी बीच एक बड़ी ख़बर जनाज़े की प्रक्रिया शुरू हो गई है थोड़ी देर में दफनाया जाएगा मुक्तार अंसारी को और जनाज़े की प्रक्रिया शुरू हो गई है थोड़ी देर में जनाज़ा यहां से निकलेगा कब्रिस्तान के लिए और कब्रिस्तान में दफन कर दिया जाएगा मुक्तार अंसारी को पूर्वांचल का डॉन एक बड़ा माफिया जिस पर कई मुकदमे रहे जिसने अपनी जिन्दगी के कई साल जेल में काटे 45 साल का लगभग अपराधिक इतिहास और अब मिट्टी में दफन होने जा रहा है हमारे सायोगी हमारे सा जुड़े हुए रवी पांडे जाधा जानकारी के लिए जुड़े हुए है रवी बता जा रहा है जनाजी की प्रक्रिया शुरू हो गई है कितनी देर में निकलेगा जनाजा कोई जानकारी जो बिल्कुल देखे जो मुसलिम धर में जिस परकार अंतिम संस्क्तार के जो प्रक्रिया होती है वो शुरू हो चुकी है लगभाक एक से डिड़ घंटा लगेगा उस पूरे प्रक्रिया को इस प्रक्रिया के अंतरगत जो शव है उसे इसलान करवाया जाएगा इसके साथी जो नमाज पढ़ी जाएगी जो मौके पर एक फातिया या फिर जो दूआ होती है वो पढ़ी जाएगी और इसके बाद जनाजे को सजाने के बाद जनाजा उठा करके सीधे कब्रिस्तान आएगी तो वो प्रक्रिया अब शुरू हो गी है और इस प्रक्रिया में लगभग 10 ग माताजी और बाकी जो उनके पूर्वज है वो यहां पर दफन पहले से ही किये गया है और इसी कब्रिस्तान मुक्तार भी दफन होगा यानि कि आज दस बजे एक जो एक माफिया का बड़ा जो एक चेहरा था वो मिट्टी में सिपूर्द हो जाएगा और यहां से एक जो एक बजे जो मुक्तार का जो जनाजा है वो यहां पर कब्रिस्तान आ जाएगा बिल्कुल तो थोड़ी दिर में यहां से जनाजा निकलेगा जैसा कि हमारे सायोगी ने बताया अमित गंजू भी जुड़े हुए हमारे साथ अमित कब्रिस्तान के बाहर आप मौजुद है और आ बजे जनाजा बताया जा रहा है थोड़ी देर में निकलेगा और प्रोसीजर भी शुरूओ चुका है अमित पांच दशक तक अगर कहा जाए चार दशक तक कहा जाए तीन दशक तक कहा जाए यहां एक सामराज बनाने वाले चीक चीक अमित मैं आपके पास लोटती हूँ रिश्वमनी त्रिपाथी घर के बाहर क्या माहौल है इस वक्त एक बार आपको दिखा देते हैं क्योंकि मीड पाई 300 मीटर दूर मौजूद हूं हम लोग बिल्कुल बगल में खड़े हुए थे लेकिन अचानक मुक्तार के जो समर्तक हैं जो उनके चाहने वाले लोग हैं वो मीडिया के उपर नाराज हो गए हैं उनको मीडिया की कवरेज से कुछ परिशानी हाला कि उनका ये भी तब पाद उन्होंने अपना दल बना लिया दा तो जाहिर सिवात है यहां के जो लोग हैं उनका रंज है गम है उनका दुख है और वह उस दुख को अपने उस रंज़ो गम को जाहिर करने का जो तरीका है वह अच्छित तो नहीं कहा जा सकता मीडिया की कवरेज से उनकी पूलिस प्रशासन की जो पूरी कवायद है वो यही है कि कोई भी आसमाजी इन परिस्तितियों का फायदा उठाकर इस भीड में दाकिल ना हो जाए और कहीं कुछ अनुहोनी घटना ना हो जाए ये बात बिलकुल सही है उनका गुस्सा है उनका अक्रोश है वो तमाम नारेबाजी भी कर रहे हैं लेकिन कोई कानून हाथ में ना ले रहे इसकी पूरी को उसी सही कि कोई असमाजिक तत्थ हो इस भीड में शामिल ना हो जाए शीनम बिलकुल और साथी रिश्वमणी क्योंकि विता जारा जनाजी की प्रक्रिया शुरू हो गई है तो थोड़ी दिर में जनाज़र जो निकलेगा वो यहीं से निकलेगा जहां पर आप मौजूने इस वक्त जी हां बिलकुल इसी सड़क से जनाज़ा निकलेगा यह मुखतार अंसारी का गर जो घर है उसको यूसूफ फाटक क्या हाता भी बोला जाता है तकरीबन यहां से 200 मीटर की दूरी है हम पहले उसके घर के बिलकुल नजदीक खड़े हुए थे लेकिन जब वहां पर उनके समर्था कुछ उगर हो गया आकरोशित हो गया और मीडिया से उनकी नाराज़गी थी लियाजा हम लोग कुछ दूर पर आ गए येकिन इसी गली से आगे बताते हैं कि वहां शवियात्रा उनकी ले जाई जाएगी और दस बजे के करीब उनको कबरिस्तान जो उनक अपना जमीनी निटवर्क है उनके अपने चाहने वाले अगर जाजीपूर के तमाम लोगों से हम बात करें तो उनके लिए बेटा है किसी के लिए भाई है तो उनके जो तमाम चाहने वाले हैं वो यहां पर इखटे हो गए हैं और ऐसे में भी कुछ तत्व जाहिर से बात ह कि भीड में शामिल हो सकते हैं, वो माहौल खराब कर सकते हैं, तो पुलिस प्रशासन की पूरी कोशिस यही है कि कोई असमाजिक तत हो, भीड में शामिल ना हो पाए और यहां के माहौल बिगाडने की कोशिस ना करें, भारी मातरा में यहां पर पुलिस P.S.C. परेमिलिटरी निकलने वाला है मुकतार का जनाजा, कभिसतार में दफ़्णाने की तयारी पुरी करली गई है, मुकतार के घर के बाहर भारी भीड देखी जारी है, उनके जो समर्थक है वो लगातार पूँच रहे ए और भीड बढ़ती जारी है और इससे पहले हमने देखा कि मीडिया के साथ नाराज़गी भी दिखाते हुए उनके समर्थक दिखाई दिये निकलने वाला है मुक्तार का जनाज़ा प्रक्रिया शुरू हो गई के और थोड़ी देर में यह जनाज़ा यहां से निकल जाएगा जो कि कब्रिस्तान पहुंचेगा हमारे सही होगी अमित गंजू भी लगातार जुड़े हुए है अमित वहाँ पर कोई जानकारी हो कि कितने वज़े तक कब्रिस्तान यह जनाज़ा पहुंचेगा और दूरी कितनी है कब्रिस्तान तक पहुंचने की मुक्तार के घर से लेकर कब्रिस्तान तक की अमित देखे शिनम जी मैं आपको बताना चाहूंगा कि लगभग दस बुज़े का टाइम दिया और ऐसा माना जा रहा है कि अपने तय समय पर ही यहां उनका जनाज़ा यहां आएगा और उसके बाद सुपरत की काओगो मैं पने कैमरेमेंट से कहांगा देखे ठीक है इस सामने पैसेज है हम लोग ठीक यहां से दिखाना चाहूंगा देखे यहां से जहां तक नजर मेरी जा रही है और जहां तक मैं अबने स्टपस बैक कर रहा हूँ यह पूरा यहां से 7-7- मिनिट का ये पैसेज टोटल लगेगा जैसा बताए जा रहा है क्योंकि वो जो एरिया है जहां फाटक है जहां उनका घर है या पुराना पर उस्तेनी घर है उहां से होते हुए सीधे यहां हैंगे और ऐसे में यहां पुलिस के अधिकारी पूरी तरिके से डिटाय में अपने यहां के लिए एक सामने पैसेज बनाया गया है और क्योंकि जो अभी एपसे कुछ देर पहने जैसे हम बताना चाहेंगे कि कि यह मुझे बड़ा दुखत है और हम यहां कंसोल करने कंडूलिंस करने आएं और वही इस तरफ निकल गए और अगर मैं अपने कैमरे में से कौंगा देखे देरे-देरे करके जहां तक कैमरे के नजर कम से कम पैदल क्योंकि बेरिकेटिंग लगी है ट्रैफिक के रूल्स का पालन हो उसके बाद विकल्स वहां खड़े के एक लंबा जथा देखा जा सकता है क्योंकि यह जैसा कि मैंना को बताया था कि नौब जी के आसपास की एक नमाज को अदा करेंगे और उसके बाद यह लोग सब उसमें शामिलों को मैं कामेरे में से को थोड़ा पैन करके द गाइडलाइनस हैं, उनके अपने फैमली मेंबर्स ने भी कल जब अदिकारीं के सब बैठक की तो उसमें अपनी सहमत ही बताई कि सब लोग अंदर जाना पॉसिबल नहीं क्योंकि उनके बुजर्गों की इनके अपने फैमली के जो इनके पूराज़न उनके भी यहां कब र वहां रहते हैं मिट्टी डालने में वही लोग रहते हैं जो उनके खून-खांदान के हैं गया उनके अपने परिवार से जुड़े लोग और ऐसे में आई-काड वाली बाद भी बार-बार सामने आ रही है और मैं पर कैमेरे में से कहूंगा एक बाद प्लीज एक पर इसको व और जब मिट्टी हास से डालिंग उसके वाल इसको पार्थना इस पर पट्रा रखना इसको बराबर करना इन्हीं लोगों का काम हो जी चीक है अमित सेक्यूरिटी भी काफी ज़्यादा टाइट है कब्रिस्तान के बाहत जो कि हम देख पार रहे हैं और हमारे साथ रवी पा प्रक्रिया शुरू हो चुकी है और थोड़ी देर में जनाजा वहां से निकलेगा दूरी कितनी है कब्रिस्तान तक की अगर हम बात करें तो जो मुक्तार का घर है वहां से कब्रिस्तान तक पहुँचने में कितना वक्त लगेगा जब देखिए जनाजा की प्रक्रिया है वो शुरू हो चुकी है और लगभग एक से डेल घंटे में प्रक्रिया पूरी हो जाएगी और तैस समय में जो दस बजे सुपर्देखा करने की जो समय है उसी समय जनाजा उटकर के यहां कब्रिस्तान आएगा हमारे साथ हमारे से ह मनीश है मनीश अभी अप अंदर से आये हुए हैं वहान काफी हंगामा भी हुआ है अभी अंदर की जो ज्वासिर उसा जांकारी है कि यह कितनी दूरी लगभग करिस्तान उनके घर तीustar की जिजका के आंदर हुए जान इसके बाद आन य शौन समय में पढ़ी जाती वो पढ़ी जाएगी उसके बाद जणाज़ा वहां से निकलेगा और एक किलोमीटर की दूरी है मुक्तार अंसारी के प्रत्रिक घर से लेकर जिसकाली बागा कब्रिस्तान की तो एक किलोमीटर की सव्यात्रा जनाजा यहां तकाएगा जिसका वाद उन्हें सुपुर्दय खा किया जाएगा तो बिल्कुल देखिए अंदर जो भीड है वो सलक से आनी सुरू हो चुके और यह पहले मुक्तार अंसारी के घर जाएंगे और वहां से जनाजे में साथ उट करके यह यहां पर सामील होने के लिए आएंगे लेकिन